आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। किसी घटना की प्रायिकता ज्ञात करने में अब तक हमने सीखा है यादृच्छिक प्रयोग क्या होते हैं, किसी यादृच्छिक प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि क्या होती है, प्रायिकता में घटना क्या होती है, एक सरल घटना, मिश्र घटना, निश्चित घटना, असंभव घटना और पूरक घटना क्या होती है, किसी सरल घटना की प्रायिकता कैसे ज्ञात करते हैं और किसी घटना के होने की प्रायिकता और उसके ना होने की प्रायिकता में क्या संबंध होता है। आइए अब एक समस्या पर विचार करते हैं। ये है, अच्छी तरह से फेंटी गई ताश की गड्डी में से एक पत्ता यादृच्छिक रूप से निकाला जाता है। प्रायिकता ज्ञात कीजिए बादशाह निकालने की। प्रश्न में पूछी गई प्रायिकता ज्ञात करने के लिए ये ज़रूरी है कि हमें ताश के पत्तों की जानकारी हो। आइए ताश के पत्तों की जानकारी लेते हैं। ताश की एक गड्डी में कुल बावन पत्ते होते हैं, जिनमें से आधे यानी 26 पत्ते काले और आधे यानी 26 पत्ते लाल रंग के होते हैं। इन 26 काले पत्तों में आधे काले पत्तों यानी 13 पत्तों का एक अलग समूह होता है और इन 13 पत्तों का एक अलग समूह होता है। इस पत्ते को हम चिड़ी का पत्ता कहते हैं और चिड़ी के इस प्रकार के एक गड्डी में 13 पत्ते होते हैं जो एक विशिष्ट क्रम में होते हैं। ये है इक्का, दुग्गी, तिग्गी, चौगी, पंजी, छग्गी, सत्ता, अट्ठा, नहला, दहला, गुलाम, बेगम और बादशाह। इसी प्रकार इस पत्ते को हम कहते हैं हुक्म का पत्ता। इस हुक्म के भी इसी क्रम के तेरह पत्ते एक गड्डी में होते हैं। इस पत्ते को हम कहते हैं पान का पत्ता। इसी क्रम के तेरह पत्ते पान के होते हैं।
और इस पत्ते को हम कहते हैं ईंट का पत्ता। इसी क्रम के तेरह पत्ते एक गड्डी में ईंट के होते हैं। इस प्रकार पूरी गड्डी तेरह तेरह पत्तों के चार समूहों में बटी हुई होती है। गड्डी में तीन पत्तों, गुलाम, बेगम और बादशाह को हम चित्र पत्ते कहते हैं। इस प्रकार हुकुम के भी तीन चित्र पत्ते होते हैं। इसी प्रकार तीन चित्र पत्ते ईंट के और तीन चित्र पत्ते पान के होते हैं। एक गड्डी में कुल बारह चित्र पत्ते होते हैं और ये बावन पत्ते चार चार के समूह में भी बटे हुए होते हैं। जैसे एक समूह में एक पान का बादशाह, एक ईंट का बादशाह, एक हुक्म का बादशाह और एक चिड़ी का बादशाह। इसी प्रकार चार बेगम, चार गुलाम, चार दहले, चार नहले, चार अट्ठे, चार सत्ते, चार छग्गी, चार पंजी, चार चौगी, चार तिग्गी, चार दुग्गी और चार इक्के एक गड्डी में होते हैं। आइए अब प्रश्न में पूछी गई प्रायिकता ज्ञात करते हैं। प्रश्न में प्रयोग है ताश की गड्डी से एक पत्ते का निकालना। क्योंकि ताश की गड्डी में बावन पत्ते हैं और सभी पत्तों के निकलने की समान संभावनाएँ हैं, इसलिए कुल संभावित परिणाम होंगे बावन। हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है बादशाह निकालने की। अब हम जानते हैं कि एक गड्डी में कुल कितने बादशाह होंगे। गड्डी में बादशाह की कुल संख्या है चार, अतः घटना के अनुकूल परिणाम भी होंगे चार। घटना के कुल संभावित परिणाम हैं बावन। घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या यानी बादशाह की संख्या है चार। और हम जानते हैं कि अगर ये घटना इसे हम ई से प्रदर्शित करें तो बादशाह आने की प्रायिकता ये होगी अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल संभावित परिणामों की संख्या, अर्थात चार बटे बावन। और बादशाह निकलने की प्रायिकता हमें मिलती है एक बटे तेरह। दूसरी घटना है लाल बादशाह निकालने की। प्रश्न में क्योंकि प्रयोग वही है, अतः कुल संभावित परिणाम होंगे वही बावन। अब हमें देखना है कि गड्डी में लाल रंग के बादशाह कितने हैं। लाल रंग के बादशाह होंगे दो, यानी ईंट का बादशाह और पान का बादशाह। अतः घटना के अनुकूल परिणाम भी दो होंगे।
कुल संभावित परिणाम बावन है, अनुकूल परिणाम दो हैं और प्रायिकता होगी दो बटे बावन अर्थात एक बटे छब्बीस। प्रश्न में एक घटना और है, यह घटना है चित्र पत्ता निकालने की प्रायिकता ज्ञात करना। अभी हमने देखा है गड्डी में कुल चित्र पत्तों की संख्या है बारह, अतः अनुकूल परिणाम भी होंगे बारह। प्रयोग क्योंकि वही है, अतः कुल परिणामों की संख्या होगी बावन। अनुकूल परिणाम क्योंकि चित्रपत्तों की संख्या बारह है, अतः घटना के अनुकूल परिणाम होंगे बारह और प्रायिकता हमें मिलती है तीन बटे तेरह। अभी इस घटना में हमने बादशाह का पत्ता निकलने की प्रायिकता ज्ञात की है। आइए इससे संबंधित एक और समस्या पर विचार करते हैं। बादशाह निकालने की प्रायिकता है चार बटे बावन अर्थात एक बटे तेरह। अब अगर हम बादशाह निकलने की घटना को हमने प्रदर्शित किया है ई से, अगर हम बादशाह ना निकलने की प्रायिकता निकालें तो इस घटना को हम प्रदर्शित करते हैं ई बार से, और इस घटना की प्रायिकता निकालने के लिए, बादशाह ना निकालने की प्रायिकता ज्ञात करने के लिए हम निकलने की प्रायिकता को एक में से घटा देते हैं। प्रायिकता हमें मिलती है बारह बटे तेरह। अब अगर हम इस घटना के होने और ना होने की प्रायिकता का अनुपात निकालें तो यह अनुपात आता है पी ई बटे पी ई बार बराबर एक बटे तेरह बटे बारह बटे तेरह, अर्थात यह है एक बटे बारह। बादशाह का पत्ता निकालने की घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या थी चार, क्योंकि गड्डी में बादशाह के कुल पत्ते चार होते हैं। अगर हम इस घटना के प्रतिकूल परिणामों की संख्या ज्ञात करें, यानी उन पत्तों की संख्या जो बादशाह के पत्ते नहीं हैं, ऐसे पत्ते गड्डी में होंगे बावन घटा चार यानी अड़तालीस। इन अनुकूल परिणामों की संख्या और प्रतिकूल परिणामों की संख्या के अनुपात को हम कहते हैं घटना के अनुकूल संयोगानुपात। आइए इस घटना के अनुकूल संयोगानुपात निकालते हैं। ये है घटना के अनुकूल संयोगानुपात बराबर अनुकूल परिणामों की संख्या बटे प्रतिकूल परिणामों की संख्या। अनुकूल परिणामों की संख्या है चार और प्रतिकूल परिणामों की संख्या है अड़तालीस। संयोगानुपात हमें मिलते हैं एक बटे बारह और एक बटे बारह ही अनुपात था घटना के घटित होने और उसके घटित ना होने की प्रायिकता का। इस प्रकार संबंध स्थापित होता है कि घटना के अनुकूल संयोगानुपात को हम ज्ञात कर सकते हैं घटना के होने की प्रायिकता और उसके ना होने की प्रायिकता के अनुपात से। अगर हम इसको उल्टा कर दें, यानी हम अनुपात निकालें घटना के प्रतिकूल परिणामों की संख्या का और घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या का, तो इसे हम कहते हैं घटना के प्रतिकूल संयोगानुपात। ये बराबर होता है प्रतिकूल परिणामों की संख्या बटे अनुकूल परिणामों की संख्या। और इस प्रकार इसमें प्रतिकूल परिणाम थे 48 और अनुकूल परिणाम थे चार। यह हमें मिलता है बारह बटे एक, अर्थात बारह अनुपात एक। और हम देखें तो ये है घटना के ना होने और घटना के होने की प्रायिकता का अनुपात। आइए अब सीखते हैं कि अगर हमें किसी घटना के अनुकूल या प्रतिकूल संयोगानुपात दिए हों तो उससे हम किसी घटना के होने या ना होने की प्रायिकता कैसे ज्ञात करते हैं। प्रश्न है, एक घटना ई के अनुकूल संयोगानुपात सात अनुपात आठ हैं। प्रायिकता ज्ञात कीजिए घटना के घटित होने की, घटना के घटित न होने की। घटना के अनुकूल संयोगानुपात सात अनुपात आठ हैं। इसका अर्थ हुआ कि घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या है सात और घटना के प्रतिकूल परिणामों की संख्या है आठ। आइए निकालते हैं। अनुकूल परिणामों की संख्या है सात, प्रतिकूल परिणामों की संख्या है आठ। तो कुल परिणामों की संख्या होगी सात जमा आठ बराबर पंद्रह। घटना ई की प्रायिकता पी ई बराबर होगी घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल परिणामों की संख्या। घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या है सात और कुल परिणामों की संख्या है पंद्रह। इसी प्रकार घटना के घटित ना होने की प्रायिकता अर्थात पी ई बार बराबर होगी घटना के प्रतिकूल परिणामों की संख्या यानी आठ बटे पंद्रह। आइए अब एक पासा लुढ़काने के प्रयोग पर विचार करते हैं। पासा एक घनाकार आकृति होती है जिसके एक फलक पर एक, दूसरे पर दो, तीसरे पर तीन, चौथे पर चार, पांचवें फलक पर पाँच और छठे फलक पर इस तरह से छह निशान बने हुए होते हैं। जब हम इस पासे को लुढ़काते हैं तो इन्हीं छह में से कोई एक पासे के फलक पर ऊपर आता है। पासा लुढ़काने के प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि बनेगी इन्हीं छह कुल संभावित परिणामों से, और यह प्रतिदर्श समष्टि है S बराबर एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। इसी प्रयोग में एक घटना है ए और यह घटना है तीन से कम संख्या का आना। एक दूसरी घटना है बी, यह घटना है तीन से अधिक संख्या का आना।
घटना ए के अनुकूल परिणाम हम लिखते हैं तो यह हैं एक और दो, क्योंकि पासे पर तीन से कम संख्याओं में केवल यही दो संख्याएँ हैं। दूसरी घटना बी, इसके अनुकूल परिणाम हैं तीन से अधिक संख्याएँ, ये हैं चार, पाँच और छः। इन दोनों घटनाओं पर विचार करने से स्पष्ट है कि ये दोनों घटनाएँ कभी भी एक साथ घटित नहीं हो सकती, क्योंकि ऐसी कोई संख्या नहीं है जो तीन से कम भी हो और तीन से ज़्यादा भी हो। इस प्रकार घटना ए का होना इस बात को निश्चित करता है कि घटना बी नहीं होगी और घटना बी का होना इस बात को निश्चित करता है कि घटना ए नहीं होगी। इस प्रकार की घटनाओं को हम परस्पर अपवर्जी घटनाएँ कहते हैं। किसी यादृच्छिक प्रयोग की दो घटनाएँ ए और बी परस्पर अपवर्जी घटनाएँ होती हैं यदि ये दोनों एक साथ घटित न हो सकें। प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि एस है एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। घटना ए है तीन से कम संख्या का आना। घटना बी है तीन से अधिक संख्या का आना। घटना ए के अनुकूल परिणामों को हम लिखें तो ये हैं एक और दो, अर्थात तीन से छोटी संख्याएँ। घटना बी है तीन से अधिक संख्या, यानी चार, पाँच और छः। इन दोनों घटनाओं का सार्वनिष्ठ अगर हम निकालें तो ये है ए और बी का सार्वनिष्ठ बराबर, इन दोनों में कोई भी संख्या ऐसी नहीं है जो दोनों घटनाओं के अनुकूल परिणामों में हो, अर्थात हमें ए और बी का सार्वनिष्ठ मिलता है एक रिक्त समुच्चय फाई। इस प्रकार दो घटनाएँ परस्पर अपवर्जी होंगी या नहीं, इसका निर्णय हम इस प्रकार भी कर सकते हैं कि उन दोनों घटनाओं के अनुकूल परिणामों में कोई भी परिणाम उभयनिष्ठ नहीं होना चाहिए।
यानी उन दोनों घटनाओं के समुच्चयों का सार्वनिष्ठ एक रिक्त समुच्चय होना चाहिए। निष्कर्ष यह है कि परस्पर अपवर्जी घटनाओं के समुच्चयों का सार्वनिष्ठ हमेशा एक रिक्त समुच्चय होता है। प्रयोग के प्रतिदर्श समष्टि S है एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। प्रयोग में एक घटना ई है सम संख्या का आना। इस घटना के अनुकूल परिणाम हैं सम संख्याएँ अर्थात दो, चार और छः। अब अगर हम इस घटना ई की पूरक घटना ई बार का समुच्चय लिखें तो यह है एक, तीन और पाँच। ई और ई बार का सार्वनिष्ठ हमें मिलता है। देखिए, इनमें कोई भी संख्या उभयनिष्ठ नहीं है, अर्थात ये एक रिक्त समुच्चय है। इस प्रकार निष्कर्ष निकलता है कि पूरक घटनाएँ सदैव परस्पर अपवर्जी घटनाएँ होती हैं। प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि S है एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। प्रयोग में एक घटना ए है तीन से छोटी संख्या का आना। तीन से छोटी संख्या का आना अर्थात अनुकूल परिणाम हुए एक और दो। एक अन्य घटना है बी, यह है तीन से बड़ी संख्या और छह से छोटी संख्या का आना। संख्याएँ हमें मिलती हैं चार और पाँच। घटना ए और बी का सार्वनिष्ठ हमें मिलता है रिक्त समुच्चय, क्योंकि दोनों घटनाओं में कोई भी अनुकूल परिणाम उभयनिष्ठ नहीं है। अब ये दोनों घटनाएँ परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं, लेकिन क्या ये पूरक घटनाएँ भी हैं? आइए देखते हैं। घटना ए और बी का संघ हम निकालें तो इसका समुच्चय है एक, दो, चार और पाँच, जो प्रतिदर्श समष्टि के बराबर नहीं है। इसका अर्थ हुआ कि ए और बी पूरक घटनाएँ नहीं है। निष्कर्ष निकलता है कि परस्पर अपवर्जी घटनाओं का सदैव पूरक घटनाएँ होना आवश्यक नहीं है। आइए अब एक प्रश्न पर विचार करते हैं। प्रश्न है, एक पासे को एक बार लुढ़काया जाता है। पासे पर विषम संख्या या अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि S है एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। घटना ए है सम संख्या का आना। घटना ए के अनुकूल परिणाम होंगे दो, चार और छः। घटना बी है अभाज्य संख्या का आना। अभाज्य संख्याएँ हैं दो, तीन और पाँच। हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है सम संख्या आने की या अभाज्य संख्या आने की, अर्थात दोनों में से कोई सी भी संख्या आ सकती है, सम संख्या हो या अभाज्य संख्या हो। आइए इस घटना का समुच्चय लिखते हैं। यह बनता है दो, तीन, चार, पाँच और छः। हम ध्यान से देखें तो यह समुच्चय दो, तीन, चार, पाँच और छः घटना ए और घटना बी के समुच्चय का संघ है, यानी ए और बी का संघ। ए और बी का सार्वनिष्ठ अगर हम निकालें, केवल दो एक ऐसी संख्या है जो दोनों घटनाओं में है, यह है दो। घटना ए के अनुकूल परिणाम हैं दो, चार और छः, इसलिए घटना ए के अनुकूल परिणामों की संख्या एन ए बराबर है तीन। घटना बी के अनुकूल परिणाम हैं दो, तीन और पाँच, इसलिए घटना बी के अनुकूल परिणामों की संख्या एन बी बराबर भी तीन ही है। ए और बी के संघ में सदस्यों की संख्या है एक, दो, तीन, चार और पाँच, इसलिए इस घटना में सदस्यों की संख्या है पाँच। ए और बी के सार्वनिष्ठ में केवल एक ही सदस्य है, दो जो दोनों घटनाओं में है, इसलिए ए और बी के सार्वनिष्ठ में सदस्यों की संख्या है एक। इन निष्कर्षों को अगर हम ध्यान से देखें तो घटना ए के सदस्यों की संख्या और घटना बी के सदस्यों की संख्या तीन जमा तीन है छः, और ए और बी के संघ में सदस्यों की संख्या और ए और बी के सार्वनिष्ठ में सदस्यों की संख्या भी छः है। इस प्रकार यह संबंध बनता है ए और बी के संघ में सदस्यों की संख्या जमा ए और बी के सार्वनिष्ठ में सदस्यों की संख्या बराबर घटना ए में सदस्यों की संख्या जमा घटना बी में सदस्यों की संख्या। हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है ए और बी के संघ की। तो ए और बी में के संघ में सदस्यों की संख्या एन ए बराबर है एन ए जमा एन बी घटा इस संबंध को अगर हम प्रयोग के कुल संभावित परिणामों की संख्या यानी प्रतिदर्श समष्टि एस के सदस्यों की संख्या एन एस से भाग दें तो यह संबंध हमें इस रूप में मिलता है। और हम जानते हैं कि अगर हम ए और बी के संघ के अनुकूल परिणामों की संख्या को कुल संभावित परिणामों की संख्या से भाग दें तो यह ए और बी के संघ की प्रायिकता है। इसी प्रकार यह है घटना ए की प्रायिकता, यह है घटना बी की प्रायिकता और यह है ए और बी के सार्वनिष्ठ की प्रायिकता। इस प्रकार प्रायिकता का योग का नियम है, घटना ए या घटना बी के घटित होने की प्रायिकता बराबर ए की प्रायिकता जमा बी की प्रायिकता घटा ए और बी के एक साथ घटित होने की प्रायिकता। ये बराबर हुआ ए की प्रायिकता बराबर है तीन बटे छः, बी की प्रायिकता है तीन बटे छः घटा ए और बी के एक साथ घटित होने की प्रायिकता है दो बटे छः। ये मिलता है हमें चार बटे छः यानी दो बटे तीन। इस संबंध को हम प्रायिकता का योग का नियम कहते हैं। यदि घटनाएँ परस्पर अपवर्जी हैं, उस स्थिति में हम जानते हैं कि परस्पर अपवर्जी घटनाओं का सार्वनिष्ठ एक रिक्त समुच्चय होता है, यानी उसमें सदस्यों की संख्या शून्य होती है। आइए इस नियम में रखते हैं ए और बी के सार्वनिष्ठ की प्रायिकता। अब यह नियम बनता है ए और बी के संघ की प्रायिकता बराबर घटना ए की प्रायिकता जमा घटना बी की प्रायिकता। और ए और बी के सार्वनिष्ठ की प्रायिकता क्योंकि शून्य है, इसलिए परस्पर अपवर्जी घटनाओं की स्थिति में योग का नियम है ए और बी के संघ की प्रायिकता बराबर घटना ए की प्रायिकता जमा घटना बी की प्रायिकता। इस प्रकार आज हमने सीखा कि प्रायिकता में अनुकूल और प्रतिकूल संयोगानुपात क्या होते हैं। अनुकूल और प्रतिकूल संयोगानुपात दिए होने की स्थिति में हम उनसे घटनाओं के होने या ना होने की प्रायिकता कैसे ज्ञात करते हैं। परस्पर अपवर्जी घटनाएँ क्या होती हैं। परस्पर अपवर्जी घटनाओं में और पूरक घटनाओं में क्या अंतर होता है। परस्पर अपवर्जी घटनाएँ होने की स्थिति में प्रायिकता का योग का नियम क्या होता है और परस्पर अपवर्जी घटनाएँ ना होने की स्थिति में प्रायिकता का योग का नियम क्या होता है। अब आप अपनी पाठ्य पुस्तक से इससे संबंधित प्रश्नों को हल करें, अपनी समस्याओं पर अपने कक्षाध्यापक से विचार विमर्श करें और हमें लिखें।